नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज़ है Uttarakhand gk MCQ सीरीज़। इस सीरीज़ का आज हमारा फोर्टी नाइन्थ पार्ट है और आज के वीडियो में भी हम उत्तराखंड से जुड़े हुए 20 महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। ना सिर्फ इन 20 महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे, इनसे जुड़े हुए जो आपके एक्स्ट्रा फैक्ट होते हैं उनको भी हम यहाँ पे कवर करते हैं ताकि आपका टेस्ट भी चलता रहे और साथ ही आपका जो रिवीजन है वो भी होता रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो के एंड में आप अपना स्कोर कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपका स्कोर यहाँ पे कितना रहा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है आज का, कूली एजेंसी की स्थापना कब की गई थी? तो देखिए, कूली एजेंसी की स्थापना ये की गई 1908 में। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। इसको लेके कुछ और जो फैक्ट हैं उनको देख लेते हैं। आपको पूछेगा 1908 में जो कूली एजेंसी बनाई गई इसके अध्यक्ष कौन थे? तो इसका अध्यक्ष बनाया गया था स्टोवेल को, ठीक है। उस समय ये डिप्टी कमिश्नर था, इसको बनाया गया इसका अध्यक्ष। दूसरा प्रश्न बनता है कि जो कूली एजेंसी थी इसके सचिव कौन थे? तो इसके सचिव बनाए गए थे जोध सिंह नेगी। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, इसके सचिव कौन थे? जोध सिंह नेगी। 1908 में इसकी स्थापना की गई, 1923 में इसको खत्म कर दिया गया। पूछा जा सकता है कूली एजेंसी को समाप्त कब किया गया? 1923 में, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट प्रश्न से कूली एजेंसी को लेकर। कूली एजेंसी की जो स्थापना की गई थी ये कूली बेगार प्रथा को खत्म करने के लिए या उसके समाधान के रूप में की गई थी। तो इसीलिए क्वेश्चन बनता है, कूली एजेंसी को लेकर एक स्टेटमेंट दिया गया था कि कूली एजेंसी कूली बेगार प्रथा का समाधान नहीं हो सकती। ये किसने कहा था? ये कहा था तारादत्त गैरोला ने। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है, टिहरी में कन्या पाठशाला की स्थापना किसने करी थी? तो देखिए, टिहरी के अंदर कन्या पाठशाला इसकी स्थापना करी थी ऑप्शन बी नरेंद्र शाह ने। नरेंद्र शाह ने 1942 में टिहरी के अंदर कन्या पाठशाला की स्थापना करी थी। नरेंद्र शाह को लेकर दो तीन इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आपको यहाँ पे जाननी चाहिए। हालांकि इनसे काफ़ी सारी फैक्ट हैं, लेकिन कुछ बातें जो आपको बहुत ही अच्छे से आनी चाहिए, इनको लेकर प्रश्न बनता है। पहला, टिहरी हाईकोर्ट की स्थापना। टिहरी हाईकोर्ट की स्थापना भी नरेंद्र शाह ने करी थी है, ये करते हैं 1938 में, ठीक है। अगला पॉइंट जो इनसे पूछा जाता है कि टिहरी के अंदर, आप जानते हैं टिहरी के अंदर कुल मिलाकर 5 भूमि बंदोबस्त होते हैं। जो टिहरी रियासत का अंतिम भूमि बंदोबस्त था वो इन्हीं के द्वारा कराया गया था 1924 में, ये भी ध्यान रखना है। और एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि टिहरी के अंदर जो पहली बार जनगणना की गई थी, टिहरी के अंदर प्रथम जनगणना, वो भी नरेंद्र शाह ने करवाई 1921 में। ये चार बातें आपको याद रखनी है। चलिए अगला प्रश्न है, किस जनजाति द्वारा होली पर खिचड़ी नृत्य किया जाता है? तो ये प्रश्न पेपर में पूछा जा चुका है, खिचड़ी नृत्य किस जनजाति से संबंधित है? सही आंसर है ऑप्शन डी, थारू जनजाति से संबंधित है। और ये इसे कब करते हैं? तो होली के अवसर पर ये इसको करते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। थारू जनजाति उत्तराखंड की सबसे बड़ी जनजातीय समुदाय है, ये आपको ध्यान रखना है। उत्तराखंड में सर्वाधिक जनजाति किसकी है? वो है आपकी थारू जनजाति। और इनका एक प्रमुख त्यौहार है, इसको लेके प्रश्न पूछे जाते हैं कि ये त्यौहार बजहर ये किसका है? तो बजहर त्यौहार भी थारू जनजाति का ही त्यौहार है। ठीक है, एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट इनको लेके आपको ध्यान रखना है। प्रश्न बनता है कि कौन सी जनजाति दीपावली को शोक पर्व के रूप में मनाती है? तो दीपावली को शोक पर्व के रूप में थारू ही मनाते हैं। अगला प्रश्न है, मान शाह ने स्वर्णिम विजेता की उपाधि किसे दी थी? तो देखिए, मान शाह पंवार वंश के एक राजा थे। पंवार वंश हम पूरा पढ़ चुके हैं, आप डिटेल में अगर आप पंवार वंश पढ़ना चाहते हैं आप प्लेलिस्ट में जाके उस वीडियो को देख सकते हैं। मान शाह ने स्वर्णिम विजेता ये उपाधि दी थी ऑप्शन सी कालू सिंह भंडारी को। कालू सिंह भंडारी कौन थे? तो ये माधो सिंह भंडारी के पिता थे। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड का वेदव्यास किसे कहा जाता है? तो देखिए, उत्तराखंड का वेदव्यास ये कहा जाता है यशोधर मठपाल को। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हर्षदेव औली के राजनैतिक गुरु कौन थे? देखिए, हर्षदेव औली जिन्हें काली कुमाऊं का शेर कहा जाता है, मुसोलिनी इनको कहा जाता है, इनके राजनैतिक गुरु आपको पूछे जा रहे हैं। सही आंसर है ऑप्शन बी मोतीलाल नेहरू। मोतीलाल नेहरू राजनैतिक गुरु थे हर्षदेव औली के। और अगर बात करें बद्रीदत्त पांडे की, तो बद्रीदत्त पांडे के या हरगोविंद पंत के, इन दोनों के राजनीतिक गुरु कौन थे? बाल गंगाधर तिलक। नेक्स्ट है, यमुनोत्री और गंगोत्री मंदिरों का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है? तो गंगोत्री और यमुनोत्री के प्रवेश द्वार ये कहा जाता है ऑप्शन सी मसूरी इसका सही आंसर है। ठीक है, तो गंगोत्री और यमुनोत्री इनका प्रवेश द्वार अगर पूछेगा तो ये मसूरी है, लेकिन अगर पूछेगा चारों धामों का द्वार किसको कहते हैं तब हरिद्वार को कहा जाएगा। ठीक है, मसूरी के और भी उपनाम हैं। मसूरी को आप जानते हैं पर्वतों की रानी कहा जाता है। इसके अलावा भारत का एडिनबरा, भारत का एडिनबरा भी मसूरी को कहा जाता है। ठीक है, द्वारिका की बात करें, द्वारिका को हिमालय की द्वारिका कहते हैं, मंदिरों की नगरी कहते हैं। हरिद्वार के काफ़ी सारे उपनाम हैं, जिसमें दो आपको याद रखने हैं जो अभी मैंने बताया, चारों धामों का द्वार यह हरिद्वार है, और अगर दो धाम के नाम लेके पूछेगा तो मसूरी। ठीक है, इसके अलावा हरिद्वार को तीर्थों का द्वार भी कहते हैं। अगला प्रश्न है, चमोली में आत्मरक्षा कमेटी का गठन कब किया गया? तो देखिए, आत्मरक्षा कमेटी इसका गठन किया गया चमोली के अंदर और ये किया गया 1942 में, और इसके अध्यक्ष बनाए गए कृपाराम मिश्र। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, प्रश्न बन सकता है किसकी अध्यक्षता में चमोली में आत्मरक्षा कमेटी का गठन हुआ? ये हुआ कृपाराम मिश्र के 1942 में।
अगला है, टिहरी किसान कल्याण बैंक की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? टिहरी के अंदर जो किसान कल्याण बैंक था इसकी स्थापना किसने करी थी? ऑप्शन बी सही आंसर है, कीर्ति शाह के द्वारा इस बैंक की स्थापना की गई थी। अब कीर्ति शाह को लेकर भी काफ़ी सारे आपके फैक्ट बनते हैं जो कि कुछ जो इंपॉर्टेंट है वो यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, कीर्ति शाह की सबसे पहले क्वेश्चन बनता है कि जो कमी उस समय भारत के गवर्नर जनरल थे, वॉइसरॉय थे जो उस समय भारत के, लॉर्ड लैंसडाउन। लॉर्ड लैंसडाउन ने किस पंवार शासक की तारीफ करी थी? वो करी थी कीर्ति शाह की। ठीक है, एक और महत्वपूर्ण पॉइंट, स्वामी रामतीर्थ। स्वामी रामतीर्थ कीर्ति शाह के शासनकाल में ही उत्तराखंड में आते हैं ये, ठीक है, 1902 में। और उसके बाद कीर्ति शाह इनको जापान भेजते हैं धर्म संसद में भाग लेने के लिए। और 1906 में इन्हीं के शासनकाल में जो स्वामी रामतीर्थ थे वो जो भिलंगना नदी है उसमें समाधि ले लेते हैं। जब जो स्वामी रामतीर्थ हैं वो टिहरी में आते हैं तो कीर्ति शाह उनके लिए एक भवन का निर्माण करवाते हैं जिसे गोल कोठी कहा जाता है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है। टिहरी घंटाघर जो टिहरी बांध में डूब गया है, इसका निर्माण भी कीर्ति शाह ने कराया था अठारह सौ सत्तानवे में। उस घंटाघर की लंबाई कितनी थी कमेंट करके आप मुझे बताएंगे। अगला प्रश्न है, ललित शाह ने प्रद्युमन शाह को किसका दत्तक पुत्र बनाकर कुमाऊं की गद्दी पर बैठाया था? आप सभी जानते हैं प्रद्युमन शाह एकमात्र ऐसे शासक हैं जिन्होंने गढ़वाल की गद्दी पर भी शासन किया और कुमाऊं पे भी उन्होंने शासन किया। तो ये किसके पुत्र थे? ललित शाह के पुत्र थे। देखिए, ललित शाह और मोहन चंद के बीच एक युद्ध होता है, बगवाली पोखर का युद्ध। इस युद्ध में मोहन चंद पराजित हो जाता है। ललित शाह अपने दूसरे बेटे प्रद्युमन शाह को दीपचंद का दत्तक पुत्र बनाकर कुमाऊं की गद्दी पर बैठा देते हैं और इनका नाम क्या हो जाता है? प्रद्युमन चंद। तो ये आपको ध्यान रखना है, किसका दत्तक पुत्र बनाया था? दीपचंद का दत्तक पुत्र बनाया था। नेक्स्ट है, किस कमिश्नर ने कुमाऊं में गौ हत्या पर प्रतिबंध लगाया था? गौ हत्या पे प्रतिबंध लगाने वाला कमिश्नर कौन था? सही आंसर है ऑप्शन सी विलियम ट्रेल। अगला है, महाभारत में किन नदियों को जला उपजला कहा गया है? तो देखिए, महाभारत में जला उपजला ये कहा गया है रुपिन और सुपिन नदियों को। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। और यही दोनों नदियां आगे जाके मिलती हैं और बनाती हैं टोंस नदी। टोंस नदी को तमसा नदी भी कहते हैं। तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। रुपिन और सुपिन क्या कहा जा गया है इनको महाभारत में? जला और उपजला। अगला है, कत्यूर में बद्रीनाथ मंदिर किस चंद राजा ने बनवाया था? तो कत्यूर में बद्रीनाथ मंदिर का निर्माण ये कराया था ज्ञानचंद द्वितीय ने। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा, ठीक है। जो ज्ञानचंद द्वितीय था ये उद्योग चंद का बेटा था, चंद वंश का बावनवां शासक था। सोलह सौ अट्ठानवे में गद्दी पर बैठा, सत्रह सौ आठ तक ये गद्दी पर रहा था ज्ञानचंद द्वितीय। ज्ञानचंद प्रथम कौन था? ज्ञानचंद प्रथम आपका ये वाला ज्ञानचंद था जिसको गरुड़ की उपाधि दी गई और ये गरुड़ ज्ञानचंद कहलाया। तो ये आपको ध्यान रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पौराणिक उत्तराखंड पुस्तक के लेखक कौन है? पौराणिक उत्तराखंड ये किताब किसने लिखी है? सही आंसर है ऑप्शन सी राकेश मोहन नौटियाल की यह किताब है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। वन आंदोलन के दौरान जेल जाने वाली पहली महिला कौन थी? देखिए वन आंदोलन यहाँ पर पूछ रहा है, वन आंदोलन के दौरान जेल जाने वाली पहली महिला उत्तराखंड की कौन थी? ऑप्शन ए दुर्गा देवी। ये किसके लिए जेल गई? ये जेल गई वन आंदोलनों के लिए। अगर प्रश्न बनेगा स्वतंत्रता आंदोलन के लिए जेल जाने वाली प्रथम महिला, तब होगी आपकी बिस्नी देवी शाह। ये गई थी फ्रीडम के लिए, स्वतंत्रता आंदोलन के लिए। राज्य आंदोलन की अगर बात होगी तो राज्य आंदोलन के लिए जेल जाने वाली प्रथम महिला तुलसी देवी। तो तीनों आपको ध्यान रखना है, वनों के लिए पहले, स्वतंत्रता के लिए और राज्य के लिए पहले। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, उत्तराखंड का पहला अंग्रेज कवि किसे माना जाता है? देखिए उत्तराखंड का जो पहला अंग्रेज कवि माना जाता है ये माना जाता है ऑप्शन बी बीडी काला को माना जाता है। ठीक है, माधव आशीष को अंग्रेज संत कहा जाता है, तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, बुरांस को संरक्षित वृक्ष कब घोषित किया गया? देखिए बुरांस उत्तराखंड का राजकीय वृक्ष है और इसको संरक्षित घोषित किया गया ऑप्शन सी 1974 में, तो ये आपको ध्यान रखना है। अगर हम बात कस्तूरी मृग की करें तो कस्तूरी मृग को 1972 में संरक्षण दिया गया। नेक्स्ट है, किस केदार को पितृतीर्थ के नाम से प्रसिद्ध है? तो देखिए कौन सा केदार है जो पितृतीर्थ के नाम से प्रसिद्ध है? सही आंसर है ऑप्शन डी रुद्रनाथ। रुद्रनाथ जो केदार है ये आपके चतुर्थ केदार हैं और ये आपके चमोली जनपद में स्थित हैं। ठीक है, रुद्रनाथ कहाँ है? चमोली में है। यहाँ पर शिवजी के रौद्रमुख की पूजा की जाती है और ये जो केदार हैं रुद्रनाथ, यह पितृतीर्थ के रूप में भी प्रसिद्ध हैं। अगला प्रश्न है, उत्तरायणी मेले को उत्तराखंड का सबसे बड़ा मेला किसने कहा था? देखिए जो उत्तरायणी मेला है जो बागेश्वर में लगता है, इसी मेले में जो कूली बेगार प्रथा थी इसका अंत किया गया था। तो इस मेले को उत्तराखंड का सबसे बड़ा मेला ये किसने कहा था? सही आंसर है ऑप्शन डी एस ओकले। पूरा नाम है शर्मन ओकले। देखिए शर्मन ओकले की एक किताब है होली हिमालय। पहले भी ये प्रश्न मैंने आपको पूछा था कि होली हिमालय पुस्तक के लेखक कौन है? एस ओकले। क्यों प्रसिद्ध है? इसी होली हिमालय किताब में इन्होंने उत्तरायणी मेले का उल्लेख किया है। तो ये क्वेश्चन आपको घुमा के भी पूछ सकता है कि एस ओकले ने अपनी किस पुस्तक में उत्तरायणी मेले का उल्लेख किया है, वो है इनकी होली हिमालय। तो ये आपको ध्यान रखना है और इन्होंने ही इस मेले को उत्तराखंड का सबसे बड़ा मेला बताया था। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। ये जो किताब थी ये इसकी 1905 में आई थी।
आज का अंतिम प्रश्न है, पौराणिक स्थल अथारी कहाँ स्थित है? तो कि जो ये पौराणिक स्थल है अथारी, ये कहाँ पर है? तो ये है आपके चमोली जनपद में। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे उत्तराखंड के 20 महत्वपूर्ण एमसीक्यूज जिनको हमने एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ यहाँ पे कवर करने का प्रयास किया और उनपचास पार्ट हमारे यहाँ पे कवर हो चुके हैं। तो अगर आप इनको टोटल जोड़कर देखें तो लगभग 980 क्वेश्चन हम इन फोर्टी नाइन्थ वीडियो में कर चुके हैं। इन 980 प्रश्नों को हमने एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ किया है, यानी कि ये लगभग लगभग आपके उत्तराखंड के 2000 के करीब प्रश्न हैं। अगर आपने इनको अच्छे से रिवाइज कर दिया, आपका अच्छे से पूरा उत्तराखंड भी कवर होगा, आपके क्वेश्चन जो हैं एक पॉइंट को लेकर आपके सारे पॉइंट आपके कवर हो जाएंगे। तो अगर आपने अभी तक इस सीरीज़ के प्रीवियस पार्ट को नहीं देखा, आप उनको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। साथ ही अन्य वीडियोज़ भी आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। आपको वीडियो कैसा लगा, वीडियो अगर आपको पसंद आई है लाइक ज़रूर करें, वीडियो कैसे लगी कमेंट करके बताएं और साथ ही अपना स्कोर आप कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया है, वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। Thank you friends.